आज की जो सच्ची घटना मैं आपके सामने लेकर आई हूँ, ये सच्ची घटना आप सुनोगे तो आप हैरान हो जाओगे कि क्या कोई समझदार व्यक्ति भी ऐसा डिसीजन ले सकता है जैसा कि आज की सच्ची घटना में लिया गया। इसे सुनकर भी बहुत हैरानी होती है कि उम्र के इस पड़ाव पर आकर भी लोग ऐसे डिसीजन ले लेते हैं। घटना को अगर पूरा जानना है तो आपको हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। घटना को शुरू करने से पहले फिर से वही पुरानी रिक्वेस्ट, जो भी हमारी वीडियोस को जिस जगह से देख रहा है अपनी जगह का नाम लिखकर हमें ज़रूर भेजें, जिससे कि हम जान सकें हाँ लोग हमें कहाँ कहाँ से देख रहे हैं और आपका तहे दिल से धन्यवाद कर सकें। तो वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं महक चौधरी आपके सामने फिर से एक नई सच्ची घटना के साथ। घटना निकल के आई है बिहार के अररिया थाना से। यहाँ पर नागपतगंज नाम का एक थाना है, जहाँ पर फतेहपुर नाम का एक गांव है, जिस गांव में एक परिवार में सास, ससुर, बहू और उनके दो बच्चे छोटे-छोटे रहते हैं। परिवार में जो लड़का है यानी कि ससुर का जो बेटा है वो जॉब के लिए बाहर रहता है। परिवार में सिर्फ यही लोग रहते हैं। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा होता है कि उस परिवार की जो सास थी वो सुबह-सुबह बहुत ही दर्दनाक मौत मरी हुई मिलती है, यानी कि उसके शरीर पर इतने वार किए जाते हैं धारदार हथियार से कि देखने वाले भी की भी रूह कांप जाती है। सुबह जब होती है, जब सारे घर में ब्लड फैला हुआ होता है, तभी पुलिस को बुलाया जाता है। पुलिस मौके पर आती है और देखती है कि घर की जो बुजुर्ग महिला है उसके शरीर पर बहुत सारे तेज़ धारदार बार हथियार किए गए हैं, हथियार से वार किए गए हैं, जिनकी वजह से उसकी डेथ हुई है। उसकी डेड बॉडी को लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है। तो वहाँ से जो रिपोर्ट आती है वहाँ पर पता चलता है कि वो सोई हुई थी, उसने अपने आप को बचाने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं किया और धारदार हथियार से उस पर बार-बार वार करने की वजह से उसकी सांसें थम जाती हैं। इस बात की जांच पड़ताल करने के लिए पुलिस सभी से पूछताछ करती है, लेकिन पुलिस को कहीं भी कोई भी क्लू नहीं मिलता है। लंबे समय तक जब पूछताछ करती है तो पुलिस के सामने एक सात से आठ साल का बच्चा निकल के आता है और वो जो बात बताता है उसको सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। पहले तो पुलिस ने जो बात की उस ससुर से और उस बहू से की कि तुम क्या हुआ था, कैसे हुआ था, तभी वो लोग दोनों बताते हैं कि हम लोग तो पड़ोस में खाना खाने के लिए गए हुए थे, वहाँ पर लोगों ने हमें इनवाइट किया हुआ था, जिसकी वजह से सास घर में थी, दोनों बच्चे घर में थे और हम दोनों ससुर बहू खाना खाने के लिए गए हुए थे। जब हम वहाँ से आते हैं तो काफ़ी देर हो चुकी थी, इसी वजह से हम इनको नहीं जगाते हैं और हम अपने अपने कमरे में सो जाते हैं। लेकिन जब सुबह होती है तो ऐसा ही मंजर मिलता है। लेकिन जब वो सात साल का बच्चा बताता है, उस बात को सुनकर पुलिस हैरान और पूरा गांव परेशान हो जाता है। वो बताता है कि जब मैं इनके घर खेलने के लिए जा गया था, तभी आंटी को और बाबा को मैंने बहुत ही गलत हालात में देखा। यानी वो बताता है कि उनको आपत्तिजनक हालात में बिना कपड़ों के देखा। जिस बात पर वो बच्चा बताता है तो वो जो ससुर है और बहू है दोनों ही मना करते हैं, लेकिन कहते हैं बच्चे की गवाही को सभी जगह माना जाता है। इस बात पर जब पुलिस से पूछताछ की जाती है, पुलिस जब गांव वालों से पूछताछ करती है तो गांव वाले भी बताते हैं कि इनके घर कई लोगों का आना जाना था, क्योंकि लड़का तो घर पर रहता नहीं था, लेकिन बाहर के कई लोग इनके घर पर आया जाया करते थे। अब पुलिस का शक पूरा हो जाता है और पुलिस लड़के और वो जो महिला है उसको और उसके ससुर को अब उठा लेती है। उनको उठाने के बाद उनसे जब पूछताछ करती है तो पूछताछ के बाद अब सामने जो आता है उसको सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। वो महिला बताती है कि मेरी जो सास थी वो मेरे और मेरे ससुर के बीच में आड़े आ रही थी, जिस वजह से मुझे गुस्सा आया और मैंने इसे रास्ते से हटा दिया। पुलिस जब ससुर से और बहू दोनों को बिठाकर पूछताछ करती है कि तुम दोनों करीब कैसे आए, तभी वो महिला बताती है कि जो मेरे ससुर थे, मेरा एक बाहर के लड़के से प्यार प्रसंग चल रहा था, तभी मेरे ससुर को पता चलता है और ससुर भी फिर कहता है कि अगर तुम मेरे साथ ऐसा नहीं करोगी तो मैं तुम्हारे राज सभी जगह खोल दूंगा। और उस दिन से ही ससुर में और उन दोनों में अवैध संबंध बन जाते हैं और ये सिलसिला यूं ही चलता रहता है। इस सिलसिले को देखते हुए पुलिस भी बहुत हैरान थी कि घर का जो बुजुर्ग व्यक्ति है क्या उसको ऐसा फैसला लेना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर उस बुजुर्ग व्यक्ति ने ऐसा फैसला लिया और अपने परिवार को ख़त्म कर लिया। इस बात का जब सास को पता चलता है तो वो उसे रोकती है, लेकिन जब वो रोकती है तो बहू उसको रास्ते से हटा देती है। ये घटना यहीं पर समाप्त होती है। समाप्त करने से पहले उन सभी के नाम लेना चाहूँगी जो लोग हमें सपोर्ट करते हैं। पहले हैं गुरप्रीत सिंह, जो कि हमें बहुत सपोर्ट करते हैं, उनका तहे दिल से धन्यवाद। अगले हैं अशोक शर्मा जी, जो कि हमारी हर वीडियो पर कमेंट करते हैं, उनका भी धन्यवाद। नेक्स्ट है संजय जी, जो कि हमारी वीडियो पर पॉजिटिव कमेंट्स देते हैं और हमें सपोर्ट करते हैं, हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, उनका तहे दिल से धन्यवाद। अगले हैं मुकेश भारद्वाज जी, जो कि हमें बहुत सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट हैं जितेंद्र जाखड़ जी, जो कि हमारे रेगुलर एक व्यूअर हैं, जो हमें रोज़ देखते हैं, हमारी वीडियोस को कमेंट करते हैं। नेक्स्ट है राजीव कुमार जी, जो कि हमें बहुत सपोर्ट करते हैं। इन सभी का तहे दिल से धन्यवाद। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।